रात हो गई है, दुख से पेट भर गया था। मेरा रूममेट रात को दस बजे आकर खाना खाकर खर्राटे मारकर सो गया है। यूनिवर्सिटी के हॉस्टल के रूम को हमने शेयर किया, किंतु सुख दुख को नहीं बांटा। वह ब्राह्मण है, उसका मेरे साथ रूम बांटकर रहना ही बहुत बड़ी बात है, उदारता की बात है। चारों ओर शून्य ही शून्य है, सर्वत्र अंधकार है। मेरा हृदय क्या इस दुख को वहन कर सकता है? कहीं फूट तो नहीं जाएगा। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है। माँ गुजरी नहीं होगी, टेलीग्राम झूठा होगा। मैं वेजेंडला नहीं जाऊंगा। बीए ऑनर्स की परीक्षा विथड्रॉ नहीं करूंगा। आखिरी परीक्षा यानी आठवें पर्चे के लिए पढ़ूंगा। सोमवार को परीक्षा लिखूंगा। आखिरी परीक्षा निबंध है। छह प्रश्न होंगे, उसमें से एक प्रश्न को चुनना होगा, उसे तीन घंटे लिखना होगा। एक ही प्रश्न होगा, उसके सौ अंक होंगे। उनमें कम से कम एक प्रश्न का जवाब मैं लिख सकूंगा, यह विश्वास मुझे है। ज़्यादा प्रश्न ही लिखे जा सकते हैं, सभी लिखे सकने वाले ही तो सकते हैं। डरने की कोई बात नहीं, अभी का अभी पढ़कर लिखने की ज़रूरत नहीं है। इसका सिलेबस नहीं है। तीन साल तक किए विद्यानुभव के आधार पर समाधान लिखना होगा। मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, परीक्षा के लिए तैयारी नहीं कर रहा हूँ। वेजेंडला में जाने पर अम्मा वास्तव में गुजर गई हो तो अंतिम दर्शन भी नहीं होंगे। बेटा होने के नाते मुट्ठी भर मिट्टी भी डाल नहीं पाऊंगा। छाती को पत्थर बना लेना होगा। बड़ी पढ़ाई करनी होगी, बड़ी नौकरी करनी होगी, उसकी इच्छा को पूरा करना होगा, इसलिए परीक्षा लिखना ही होगा। मुझे बड़ी नौकरी करते देखने की इच्छा रखने वाली अम्मा क्यों मर गईगी? माँ नहीं मरेगी। मेरे बढ़िया नौकरी में जुड़ जाने तक तो अवश्य ही नहीं मरेगी। अम्मा मर नहीं सकती है। मेरी सोने की अम्मा जीवित ही रहेगी, मुझे इसका डर नहीं है। फिर भी नींद नहीं आई। रात मेरी पहरेदारी करते हुए सोए बिना ऊँघती हुई बनी रही। हमारी आयु की रात्रि हामी भरती ही रही। मेरी माँ को मुझे जीवित दिखाने के लिए उषा उभर कर आ रही थी।
रात भर मेरी आँखों का प्रतीक्षा करना सह ना पाकर जल्दी जल्दी पूर्व दिशा में सूर्योदय हो गया। मेरा रूममेट नींद से उठकर मुझे ऊपर से नीचे देखकर पड़ा भी नहीं, सोया भी नहीं, रात भर यूँ ही कुर्सी में क्यों बैठा रहा, कह पूछा। फिर पूछा, दुखी से दिख रहे हो, परीक्षा ठीक से नहीं लिखी क्या? लिखा हूँ। तो फिर? मेरी माँ गुजर गई है, टेलीग्राम आया है, मैंने उसे बताया। दो मिनट तक निश्चेट हो खड़ा रहा। तुम्हारी माताजी गुजर गई हैं क्या? हाय बेचारी, तुमने बतलाया था कि उसकी उम्र छोटी ही है। हाँ, क्या करने का विचार है? कुछ समझ नहीं आ रहा है। पैसों की आवश्यकता है क्या? नहीं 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 है। हाय बेचारी गुजर गई है, कितना कष्ट आ पड़ा है तुम पर। सॉरी यार, मैं क्या कर सकता हूँ बताओ, तुम्हारे लिए अवश्य करूँगा। बताऊंगा शास्त्री का तेनाली मैं मारिस पेटा है, ज़्यादा छुआछूत का भाव नहीं रखता है। मेरा रूममेट होने के कारण कोई ना कोई उसका उपहास करते ही रहता है। मेरा रूममेट बड़ा ठीक ठाक व्यक्ति है, उसकी तरह बहुत कम लोग ही होते हैं, कह कहा करता था। मुझे क्यों रे कहा करता था, मैं उसे क्यों शास्त्री कहा करता था। एक सौ बॉक्स में साबुन, टूथपेस्ट, ब्रश आदि लेकर कंधे पर तौलिया डाल दो मिनट में आऊँगा कह चला गया। मैं भी उठकर शौच स्नान आदि कर कपड़े पहन रहा था। वेणु हमारा जूनियर आया। कल दिन भर कहाँ थे अन्ना? बड़े भाई को कहते हैं, जूनियर सीनियर्स को अन्ना कह संबोधित करते हैं। रूम में था कहा, परीक्षा अच्छी तरह से लिखा। तो फिर क्या हुआ? टेलीग्राम हाथ में थमाया, उसने काफ़ी देर तक पढ़ा।